सबसे पहले हम तीन शीट लेंगे, पहले हमारा 21 x 20 cm, दूसरा है 24 x 24 cm, और तीसरा है 27 x 27 cm अब इसे हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे, त्वेंटीवन का 7 x 7 होगा अब हम इसके साइक के ब्लॉक्स को कट करके निकाल देंगे सब्सक्राइब करेंगे, और अब पैंसिल के मार्क्स को भी एरेज कर दिया है और इसे फोल करने के लिए, मैं यहां पर भी इसे इंभाग कर दिया हूँ अब इसका कैप बनाने के लिए, हमें 10 x 10 cm का शीख देंगे, जिसके 1 cm एज़स पे हम मार्क कर देंगे अब इसके खाइच को हम कट करतेंगे इसे ऐसे चिपका देंगे यह बहुत जादा इज़ी वे है किसी भी बॉक्स का कैप बनाने के लिए इसे ही मैंने तीनो के बना चुके हूँ टो अब इस पे हम कुछ प्रिंट्र शीट का रहे हैं अब चाहे तो इसे पेंट भी कर सकते कुछ परना भी सकते आपर कोई भी पिक्चर चिपका सकते हैं मैं इसे पेंट्र शीट का रहे हूँ मैंने इसको 16x6 लिया है क्योंकि ये बॉक्स का एक ब्लॉक 7x7 था तो मैंने इस शीट को से थोड़ा छोटा ही रखा है कि अब ये हो गया है कैसी में बाकी सब्सक्राइब भी किया है मैं चॉक्लेट को चिपका जेते हैं मैं ये चॉक्लेट डबल सैडे टेप से चुपका रही हूं आप चाहें तो किसी भी चिट से जिपका सकते हैं अब हम इस पे दूसरा वाक्स जिपकाएंगे आप चाहें तो कोई भी चॉकले चिपका सकते हैं बस ये ध्यान रखें कि वो शीट के अन्दर ही हो हुआ हुआ है करें कि कीरिं कि दखें है तो आप में बीशा औ कर देंके दीड़ार जो आप यह निए हो गया तो उपन कर के देखते हैं मैंने यह दूसरे स्टैल से में बनाया है मैंने एक लेयर में चॉकलेट की जगह कुछ पिक्चर्स जिपका दिया है लाइक आप किसी को गिफ देने चाहते हो तो उसमें आप इसके पिक्चर्स भी जिपका सेथे हो जैसे मैंने यहाँ पर यह जिपकाया है जैसे में खरेग्ड ट्रबड़ बनाया रहाँ जिपकाट अप्रवाच और इसके अजिए प्रवाच आप को आप एक प्रवाच ट्रवाच आप चानल